हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कवि सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा रचित गीत विहग शीर्षक कविता के भाग तीन को लेकर मैं आज उपस्थित हूँ। आरंभ में ही मैंने बता दिया था कि इस कविता को मैं चार भागों में पढ़ाऊंगी। तो भाग एक और भाग दो कंप्लीट है और इससे संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आज भाग तीन की बारी है। तो जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिल सके। भाग तीन के अंतर्गत मैं कविता के जिन अंशों को पढ़ा रही हूँ आप उसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। कविता के इस अंश को मैं सबसे पहले पढ़कर सुनाऊंगी, फिर कठिन शब्दों के अर्थ को बताने के बाद मैं पंक्ति की व्याख्या करूंगी और अंत में इसका विशेष भी बताऊंगी। तो खूब ध्यान से आरंभ से लेकर अंत तक वीडियो जरूर देखिए। तो चलिए आरंभ करती हूँ। देखिए, जीवन मन के भेदों में सोई मति को मैं आत्म एकता में अनिमेष जगाता। तम पंगु बहिर्मुख जग में बिखरे मन को मैं अंतर सोपानों पर ऊर्ध्व चढ़ाता। देशों के मरुजल से दग्ध मृगों को मैं स्वर गंगा स्मित अंतर पथ बतलाता। जन जन को नवमानवता में जागृत कर मैं मुक्त कंठ जीवन रन शंख बजाता। तो अब चलिए कठिन शब्द के अर्थ को देख लें। कठिन शब्दों के अर्थ देखिए, भेद। भेद का अर्थ होता है भिन्नता, अलगाव, इसके साथ ही साथ रहस्य। जैसे आप कहते हैं ना, मैं इसका भेद जान गया हूँ, यानी रहस्य जान गया हूँ, इसमें कुछ बात है जो आप जान चुके हैं। और इसके साथ ही साथ भेदभाव, ऐसे शब्द का हम लोग प्रयोग करते हैं, यानी भेद करना यानी अलग बतलाना, भेद जानना यानी रहस्य को जानना, और भेद करना यानी उसे अलग बताना, भिन्न करना। मति यानी बुद्धि, मत से बना है मति, माने मत में हर्षी जो प्रत्यय है, मत यानी विचार, उसी से बना है मति बुद्धि। अनिमेष माने लगातार, निरंतर। तम पंगु, तम होता है अंधकार और पंगु कहते हैं अपाहिज। तो यहाँ पर तम का अर्थ है अज्ञानता, यानी अज्ञानता से घिरे हुए लोकमन, इसे ही कहेंगे तम पंगु, यानी अज्ञानता के कारण कैसे बन गए हैं, पंगु बन गए, अपाहिज से बन गए हैं। अंधविश्वासों, प्राचीन रूढ़ियों, परंपराओं तथा स्वार्थ संकीर्णताओं से घने और निबिड़ तम से घिरे गतिहीन विवेक रहित लोकमन। यदि आपसे तम पंगु की व्याख्या पूछी जाए कि इस शब्द का तात्पर्य बतलाइए या इस शब्द के द्वारा कवि क्या कहना चाहते हैं, तो आप इसे लिख सकते हैं।
बहिर्मुख मतलब बाहरी, जग यानी संसार, अंतर सोपान, अंतर माने आत्मा या भीतर, और सोपान का अर्थ होता है सीढ़ी। तो यहाँ पर क्या हो गया? आध्यात्मिकता की दिव्य प्रकाश युक्त उदात्त सीढ़ियाँ यानी आत्मा रूपी सीढ़ी। ऊर्ध्व मतलब ऊपर, उत्कर्ष की ओर। यहाँ पर वेदांत और अरविंद दर्शन की बात कही गई है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सुमित्रानंदन पंत जी अरविंद दर्शन से प्रभावित थे। मरु कहा गया रेगिस्तान को, मरु जल यानी मरु मरीचिका, दग्ध यानी जला हुआ, प्यासा, मृग यानी हिरन, जीवन रणशंख यानी क्रांति का स्वर, सफलता का उद्घोष, इसे कहा गया है जीवन रणशंख। जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि गीत विहग कविता के माध्यम से कवि ने जागरण का संदेश दिया है, लोगों में नव मानवतावाद को जागृत किया है। कवि स्वयं को एक गीत विहग के रूप में प्रस्तुत करते हैं। जैसे प्रातःकाल पक्षी का कलरव हमें जगाता है, ठीक वैसे ही कवि की कविता भी हमारे हृदय में, हमारे अंदर चेतना को जगाती है, हमें जागरण का संदेश देती है। देखिए, जीवन मन के भेदों में सोई मति को मैं आत्म एकता में अनिमेष जगाता। तो कवि बताना चाहते हैं कि हमारे जीवन या मन में क्या है, सोई मति, हमारी विचार शक्ति, विचार बुद्धि कैसी हो गई है, सो गई है, सुप्तावस्था में है, सो गई है। क्यों सो गई है? क्योंकि हम जो है जीवन के रहस्य को आज तक समझ ही नहीं पाए, हम जीवन के भेद को ना समझ पाए, या कह सकते हैं कि हम जीवन के भेदभाव में ही डूब कर रह गए। दोनों ही अर्थ है, भेद का एक अर्थ है रहस्य और एक भेद का अर्थ है भिन्नता। यानी हमारी बुद्धि कहाँ सो गई है? भेदभाव में सो गई है। हम संसार में जो अलगाववाद की बातें हैं उसमें डूब गए हैं। और यह भी कह सकते हैं कि जीवन के रहस्य को हम सुलझा नहीं पा रहे हैं, इसलिए तो हमारी बुद्धि कैसी है, सो गई है, हमारी मति सोई हुई है। किस लिए सोई हुई है? इस भेदभाव में उलझ कर, क्योंकि हमारे पास विचार शक्ति का अभाव है, हमारे पास विचार शक्ति नहीं है। हमारा जीवन जो है विविध समस्याओं में, विविध रहस्यों में उलझा हुआ है। तो ऐसे उलझे हुए मन को, ऐसे रहस्य में डूबे हुए मन को, ऐसे सोई हुई बुद्धि से युक्त मन को कवि क्या करते हैं? जगाते हैं, जागृत करते हैं। किस तरह से? मैं आत्म एकता में अनिमेष जगाता। कवि अपनी कविता के माध्यम से आत्म एकता यानी आत्मा की एकता, हम सभी एक हैं। इसे भी एक आप आत्म एकता समझ सकते हैं कि हमारा मन क्या है, हम भेदभाव में डूबे हुए हैं, हम प्रत्येक मनुष्य को अलग-अलग समझते हैं, लेकिन हम सभी मनुष्य के अंदर ईश्वर का अंश आत्मा विराजमान है। हम सभी के अंदर आत्मा का निवास है। इस दृष्टि से हम एक हैं। इस बात को हम भूल जाते हैं। या फिर यह कहा जा सकता है कि हमारे मन में तरह-तरह की भाव हैं, उन भावों को एक कर हम अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर कवि ने जो कहा है कि मैं आत्म एकता में अनिमेष जगाता, कवि विभिन्न प्रकार से लोगों में एकता का संचार करते हैं और अनिमेष लगातार इस चेष्टा में लगे हुए हैं। तो ये एकता किस तरह से है? एक अर्थ है कि सब मनुष्य में एक ही आत्मा का निवास है, इस अर्थ में हम सभी एक हैं, इस सत्य को जानें। इसका यह भी अर्थ है हमारे अंदर बहुत से भाव हैं, उन भावों को हम एकाग्र कर जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। कवि इसके प्रति सतत प्रयत्नशील हैं। यानी सारी प्रवृत्तियां, सारे भाव एक होकर, एकाग्र होकर, एकाग्रचित्त होकर जीवन में आगे बढ़ें। कवि अपनी कविता के माध्यम से हमें यही समझा रहे हैं, यही संदेश दे रहे हैं, हमें जागृत कर रहे हैं। और कवि का यह प्रयास जो है अनिमेष लगातार चल रहा है। तम पंगु बहिर्मुख जग में बिखरे मन को, मैं अंतर सोपानों पर ऊर्ध्व चढ़ाता। तम पंगु बहिर्मुख जग में बिखरे मन को, यानी हमारा मन, ये जो हमारा मन क्या है, बिखरा हुआ है। क्यों बिखरा हुआ है? तम पंगु यानी अज्ञानता के कारण, तम मने अंधकार, अज्ञानता के अंधकार में हम किसके समान हो गए? पंगु बन चुके हैं, अपाहिज के समान हो गए। हमें कुछ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, हम ठीक से चल नहीं पा रहे हैं, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हम पंगु से बन गए हैं। क्यों बन गए हैं? क्योंकि हमारा मन जो है इस बहिर्मुख जग में बिखरा पड़ा है। यानी जो चीज़ें लुभावनी है, जो चीज़ें हमें अच्छी लग रही है, हम उन्हीं चीज़ों के पीछे दौड़ रहे हैं, भले ही वो हमारे आत्म विकास के लिए आवश्यक नहीं है। हम अपना बाहरी विकास कर रहे हैं, बाहरी दुनिया में, बाहरी चकमक में, बाहरी चकाचौंध में हम लोग डूब गए हैं, चकाचौंध के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन हम आत्म उन्नति नहीं कर रहे हैं।
इस बाहरी दुनिया में अपने मन को फंसा के हम कैसे बन चुके हैं? अपाहिज से बन गए हैं। हमारा मन बिखरा हुआ है। तो कवि ऐसे बिखरे मन को क्या करते हैं? मैं अंतर सोपानों पर ऊर्ध्व चढ़ाता। ऊर्ध्व मने ऊपर की ओर, उन्नति की ओर, उत्कर्ष की ओर। तो कवि अपने कविता के माध्यम से, अप, अपने गीतों के माध्यम से कवि क्या करते हैं? हमारे भीतर चेतना जगाते हैं, ताकि हम आत्मा रूपी सीढ़ी के द्वारा जीवन को उत्कर्ष की ओर ले जाएं, जीवन की उन्नति करें, जीवन को आध्यात्मिकता की ओर ले जाएं। ये ऊपर ले जाना, यहाँ अरविंद दर्शन की बात की जा रही है कि बाहरी जगत में जो हमारा मन भटका हुआ है, हमारा मन जो इधर उधर चीज़ों में संलग्न है, वहाँ से हम अपने मन को हटाएं और अपनी आत्मा का विकास करें, तभी हमारे जीवन का विकास होगा, तभी हम ईश्वर तक पहुँच पाएंगे, तभी हमें ईश्वर की प्राप्ति होगी। क्योंकि व्यक्ति का मन जब तक बहिर्जगत में लगा रहता है तब तक वह अपने आप की, अपने आत्मा की उन्नति नहीं कर सकता है। जैसा कि देखिए कबीरदास जी ने क्या बतलाया था कि हिरन के नाभि में कस्तूरी होती है, लेकिन हिरन क्या करता है, उस कस्तूरी को बाहर ढूंढता है, जबकि वह कस्तूरी उसके नाभि में ही है। ठीक उसी तरह से हमारे हृदय में ही ईश्वर का निवास है, लेकिन हमारा मन उसे बाहर ढूंढ रहा है, बाहरी चीज़ों में ढूंढते हुए भटक रहा है। तो हमें क्या करना है? हमें आत्म उन्नति करनी है, तभी हम जीवन में आगे बढ़ सकेंगे। यानी खुद का विकास करना है, तभी हम सबका विकास कर पाएंगे। यदि हम खुद को ही ना जीत पाएँ तो दुनिया कैसे जीतेंगे? यानी जब तक हम अपने इंद्रियों को ना जीतें तब तक हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं। आदर्शों के मरुजल से दग्ध मृगों को मैं स्वर्गंगा स्मित अंतरपथ बतलाता। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है, क्या? मरुजल। आप लोगों ने मृग मरीचिका का नाम सुना ही है। मृग मरीचिका क्या है कि जैसे रेगिस्तान में लोग चलते हैं बालू पर, तो क्या लगता है दूर कहीं जल है, और वह व्यक्ति जल को पाने के लिए क्या करता है, उस जगह तक भी पहुंचता है, लेकिन वहां जाकर देखता है कि जल है ही नहीं। तो ये एक भ्रम है और हम सभी क्या कर रहे हैं, भ्रम के पीछे ही दौड़ रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ऐसे घटी घटी राम है, दुनिया देखे नहीं। यानी हम सभी मनुष्य झूठे भ्रम के पीछे दौड़ रहे हैं। संसार की जो वस्तुएं नश्वर है उसे ही हम सच मानते हैं और हमारे भीतर जो आत्मा जो शाश्वत है इसे हम झूठ समझते हैं। तो हम ठीक इसी तरह से मृग मरीचिका के पीछे दौड़ रहे हैं।
तो यहाँ पर मृग मरीचिका क्या है? झूठे आदर्श। कुछ ऐसी बातें जो हम, जिसे हमने आदर्श बना लिया है, ये सारे झूठे आदर्श हैं जिससे हमारा विकास कभी हो ही नहीं सकता, और हम उसे आदर्श समझकर, अच्छा समझकर क्या कर रहे हैं, उसके पीछे भाग रहे हैं। और ऐसे कोरे आदर्शों के बीच ही मनुष्य उलझकर रह गया है जो हमारे लिए अनुपयोगी है। कवि आदर्शों के मरुजल से दग्ध मृगों को मैं स्वर्ग गंगा स्मित अंतर पथ बतलाता। तो कवि क्या करते हैं, उसे एक सामाजिक दर्शन प्रदान करते हैं। जो लोग झूठे आदर्शों के पीछे दौड़ते दौड़ते थक से गए हैं, जल से गए हैं, ऐसे लोगों को कवि एक सामाजिक दर्शन प्रदान करते हैं। यानी स्वर्ग गंगा स्मित अंतरपथ, स्वर्ग गंगा यानी स्वर्ग की गंगा, यानी गंगा नदी, देव नदी, स्मित मतलब मुस्कान, प्रसन्नता, अंतरपथ यानी भीतर का रास्ता, अंत माने भीतर, आत्मा, पथ यानी रास्ता, यानी आत्मा तक पहुंचने का एक मार्ग। तो स्वर्ग गंगा यानी देव नदी, देव नदी किसका प्रतीक है? पवित्रता के प्रतीक है। तो ये आत्मा क्या है? पवित्र है। तो कवि अपनी कविता के माध्यम से हमें इसी पवित्रता की ओर उन्मुख करते हैं, अंतर्पथ बतलाता है, यानी जीवन को अच्छाई के तरफ किस तरह से मोड़ा जाए, किस मार्ग से होकर हम शाश्वत सत्य तक पहुंच सकते हैं, वह रास्ता हमें कवि बतलाते हैं। इसके बाद कवि क्या कहते हैं? जन जन को नव मानवता में जागृत कर। पुनः कवि प्रत्येक जन को, जन जन यानी प्रत्येक जन को, यहाँ पर जन जन में पुनरुक्ति अलंकार है, प्रत्येक व्यक्ति को फिर से नव मानवता में जागृत कर, यानी प्रत्येक मनुष्य के भीतर एक नई मानवतावाद, नई चेतना को जागृत करके क्या करते हैं? मैं मुक्त कंठ जीवन रन शंख बचाता, यानी जीवन में आगे बढ़ने के लिए, जीवन में निर्भीक होकर जीवन की सच्चाइयों को स्वीकार करने के लिए कवि क्या करते हैं? प्रेरित करते हैं। जो कवि यहाँ पर कहना चाहते हैं कि जीवन रण शंख, ये क्या है? क्रांति का उद्घोष, क्रांति का स्वर। तो कवि हमें क्रांति का स्वर प्रदान करके हमें निर्भीक बनाते हैं ताकि हम जीवन संघर्ष कर सकें। जीवन में क्रांति यानी परिवर्तन को स्वीकार करें। और कवि हमें यह प्रेरणा देते हैं कि हम जीवन रूपी युद्ध में सफल हो सकें, आत्मचेतना जगाएं, अपनी आत्मा को जागृत करें, जीवन में अध्यात्म की ओर अग्रसर हो सकें।
तो अब चलिए मैं इसका विशेष बतलाती हूँ। देखिए विशेष, इसकी जो पहली विशेषता है वह है कि यह एक जागरण गीत है। कवि ने स्वयं को गीत विहग कहा है। पक्षी की भांति वे लोगों में जागरण का संदेश देते हैं। दूसरी विशेषता यह है कि कवि मनुष्य के मन में व्याप्त जो भेदभाव की भावना है, अलगाववाद की भावना है, इसे अपनी कविता के माध्यम से दूर करना चाहते हैं। मनुष्य के जीवन में जो रहस्य है, जिन रहस्यों में मनुष्य उलझ कर रह गया है, उससे कवि मनुष्य को बाहर निकालना चाहते हैं और उन्हें आध्यात्मिकता की ओर ले जाना चाहते हैं। अज्ञानता के अंधकार से हमारा मन जो बाहरी जगत में बिखरा पड़ा हुआ है, उस मन को कवि एकाग्रचित करके जीवन में उन्नति की ओर, उत्कर्ष की ओर ले जाना चाहते हैं। कवि निरंतर भोग विलास में लीन चेतना शून्य मनुष्य को आत्मा की सीढ़ियों के द्वारा उत्कर्ष की ओर ले जाना चाहते हैं। झूठे आदर्शों में उलझे हुए लोगों को कवि एक सामाजिक दर्शन देके उन्हें आत्मबोध कराते हैं। आदर्शों के मरुजल से दग्ध में रूप का अतिशयोक्ति अलंकार है। जन जन में पुनरुक्ति अलंकार का सुंदर प्रयोग मिलता है। कवि की भाषा संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली है। कोमलता और मधुरता इनके भाषा की एक प्रमुख विशेषता रही है। आज मैंने भाग तीन के अंतर्गत कविता के जिन अंशों की व्याख्या की है वह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर जरूर करें। आपसे पुनः एक नई वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।